प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी से सवाल किया कि चुनावी सभाओं में वो क्यों अडानी अंबानी का नाम नहीं ले रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहली बार उद्योगपति गौतम अडानी और मुकेश अंबानी का नाम लेकर कांग्रेस नेता पर जमकर निशाना साधा। प्रधानमंत्री ने चुनावी सभाओं के दौरान कांग्रेस की तरफ़ से अंबानी अडानी के नाम न लेने से परहेज के लिए कांग्रेस पार्टी पर सवाल भी उठाया है। बुधवार आठ मई को तेलंगाना के करीमनगर में एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए PM मोदी ने कहा, राहुल पर निशाना साधते हुए कहा कि वो पाँच साल से एक ही माला जप रहे थे। उन्होंने कहा कि आपने देखा होगा कि कांग्रेस के शहजादे पिछले पाँच साल से सुबह उठते ही माला जपना शुरू करते थे। जब से उनका रफेल वाला मामला ग्राउंडेड हो गया, तब से उन्होंने एक नई माला जपनी शुरू कर दी। पाँच उद्योगपति पाँच उद्योगपति, फिर धीरे धीरे कहने लगे अंबानी अडानी, लेकिन जब से चुनावी घोषणा हुई है, तब से उन्होंने अंबानी अडानी को गाली देना बंद कर दिया है। PM मोदी ने आगे कांग्रेस और राहुल गांधी से सवाल किया कि नाम ना लेने के बदले क्या सेटिंग हुई है। PM मोदी ने कहा, मैं कांग्रेस के शहजादे से पूछना चाहता हूँ कि उन्होंने अडानी और अंबानी से कितना माल उठाया है, कालाधन के बारे में कितने ज्यादा वो उसको जानते हैं, कांग्रेस पार्टी को चुनाव के लिए उन उद्योगपतियों से कितना धन प्राप्त हुआ है। ये तमाम सवाल PM मोदी ने राहुल गांधी पर हमला बोलते हुए किए। PM मोदी ने आगे कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने पीवी नरसिम्हा राव को भारत रत्न देकर उनका सम्मान किया। उन्होंने कहा कि परिवार प्रथम की नीति के कारण कांग्रेस ने पीवी नरसिम्हा राव का अपमान किया, यहां तक कि उनकी मृत्यु के बाद उनके शव को कांग्रेस कार्यालय में प्रवेश से भी वंचित कर दिया। नरेंद्र मोदी ने कहा कि जब बीजेपी एनडीए सरकार ने पीवी नरसिम्हा राव को भारत रत्न देकर उनका सम्मान किया था। PM मोदी ने साथ ही बीआरएस पार्टी पर भी हमला बोला। उन्होंने कहा कि तेलंगाना के गठन के समय यहाँ के लोगों ने बीआरएस पर भरोसा किया, लेकिन बीआरएस ने लोगों के सपने तोड़ दिए। PM मोदी ने कांग्रेस और बीआरएस दोनों के भ्रष्टाचार का आरोप लगाया और कहा कि कांग्रेस और बीआरएस को एक साथ बांधने वाला एकमात्र गोंद भ्रष्टाचार है। इस तरह से राहुल गांधी पर और कांग्रेस पर किस तरह से निशाने साधे PM मोदी ने।